Hello friends, welcome to the channel. आज का टॉपिक है embolism. हम thrombosis की वीडियो अपलोड कर चुके हैं, इससे पहले आप है ना thrombosis की वीडियो समझ लें, फिर उससे embolism समझ में आ जाएगा। क्योंकि thrombosis और embolism एक ही चीज़ है, बस उसका छोटा सा पार्ट अगर टूट के कहीं चला जाता है थ्रोम्बस का, तो उसी को हम embolism कहेंगे। ठीक है, तो डेफिनेशन से शुरू करते हैं। Process of partial or complete obstruction of some part of CVS by any mass carried in circulation that transported intravascular mass detached from its site of origin known as embolus। ठीक है, तो सबसे पहले हम embolism समझते हैं। देखिए, हम ये जानते हैं कि अगर है ना कोई आर्टरी है आ, या फिर हमारे कहीं चोट लग जाती है, ठीक है, चोट लग जाती है तो हमारा वो क्लॉटिंग का सिस्टम शुरू होता है जिससे वो हीलिंग होती है। लेकिन अगर कहीं आर्टरी के अंदर चोट लग जाती है, आर्टरी के अंदर चोट लग गई तो फिर वो आ, उसको हम बोलेंगे आ, मतलब एंडोथीलियल इंजरी, और फिर वहाँ पे ना क्लॉटिंग सिस्टम शुरू हो जाएगा। क्लॉटिंग सिस्टम शुरू हो जाएगा तो वो जगह तो हील हो जाएगी, लेकिन फिर वहाँ पे वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्लेटलेट्स एग्रीगेट हो जाती हैं, मतलब वहाँ पे इतनी सारी आ, सारी स्टिमुलेट हो जाएंगी, ठीक है, तो वो वहाँ पे एक है ना सॉलिड मास सा बनने लग जाता है। ठीक है, सॉलिड मास सा बनने लग जाएगा। तो अब ये आर्टरी है, आर्टरी में से blood flow कर रहा है, blood flow कर रहा है, तो अब यहाँ पे कुछ है ना ऑब्स्ट्रक्शन आ जाएगा, तो जिसकी वजह से उसका प्रेशर है वो धीरे धीरे होना शुरू हो जाएगा, उसका जो प्रेशर है ब्लड का वो धीरे होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, और फिर अगर ये और बड़ा हो गया तो और प्रेशर कम हो जाएगा, जिससे कि आगे की जो ऑर्गन्स हैं, आगे के जो स्ट्रक्चर्स हैं, उनको सप्लाई नहीं मिलेगी। ठीक है, जिसकी वजह से नेक्रोसिस हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और आगे उनको सप्लाई नहीं मिलेगी, ऑर्गन डैमेज हो जाएगा, ठीक है, टिश्यू डैमेज हो जाएगा। अब क्या है, अब ये थ्रोम्बस जो है, ये थ्रोम्बस बन गया था, ठीक है, थ्रोम्बस बन गया था, एक सॉलिड मास हम बोल रहे हैं, थ्रोम्बस एक सॉलिड मास ही होता है, ठीक है। तो अब ये आर्टरी के अंदर थ्रोम्बस बन गया। अब क्या है, जैसे अब ये छोटा यहाँ पे थ्रोम्बस था, ठीक है, अब कोई एकदम तेज ब्लड प्रेशर आ रहा है, ठीक है, ब्लड प्रेशर आ रहा है, उसकी वजह से ज़्यादा तेज़ प्रेशर की वजह से यहाँ से एक थ्रोम्बस का छोटा सा पार्ट ना टूट के ब्लड ब्लड सर्कुलेशन में ही घूमता रहता है। ठीक है, तो अब आगे क्या होगा कि ये तो एक नॉर्म, ये एक आर्टरी थी, यहाँ से है ना, यहाँ से थ्रोम्बस का एक छोटा सा पार्ट टूट के चला गया, जिसको हम एम्बोलस एम्बोलस बोलेंगे। अब क्या होगा, आगे आगे छोटी आर्टरीज आएंगी, ठीक है, छोटी छोटी आर्टरीज में डिवाइड होगा आर्टेरियोल्स में, या फिर आगे जाके बहुत छोटी छोटी कैपिलरीज आती हैं, तो अब ये अपने साइज़ की कैपिलरीज में जाके अटक जाएगा। ठीक है, जो छोटा सा एम्बोलस है जो टूट के गया है वो अपने आगे की जाके, आगे जो कैपिलरीज आएंगी छोटी, तो अपने साइज़ की कैपिलरीज में जाके अटक जाएगा और वो आगे सर्कुलेशन नहीं होने देगा, जिससे आगे के पार्ट में नेक्रोसिस हो जाएगी, इस्चेमिया हो जाएगा, ऑक्सीजन की ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी और टिश्यू डैमेज हो जाएगा। ठीक है, तो एम्बोलस कुछ नहीं है, यही thrombosis जो जो कि सॉलिड मास बना था आर्टरीज में, है ना, ज़्यादा प्लेटलेट एग्रीगेशन की वजह से वो टूट के छोटी कैपिलरीज में चला गया और वहाँ पे उसको ब्लॉक कर देगा। ठीक है, तो वही एम्बोलस होता है। आ, इसमें बस वही जो आ, इसकी जो डेफिनेशन है बस इसको हम पार्ट में करेंगे और ये आ, हो जाएगी आराम से, ठीक है। तो प्रोसेस ऑफ पार्शियल और complete obstruction of some part of CVS, ठीक है, पार्शियल आधा ऑब्स्ट्रक्शन, ठीक है, या फिर कंप्लीट, आर्टरी को या तो आधी ब्लॉक कर दे या फिर कंप्लीटली ब्लॉक कर दे, ठीक है। Of the C of some part of the CVS, CVS के किसी भी पा-, किसी भी पार्ट में वो ऑब्स्ट्रक्शन कर देगा by any mass carried in circulation. Circulation में कोई भी एक सॉलिड मास आएगा जो कि ऑब्स्ट्रक्ट कर देगा पार्शियली या फिर completely. That transported intravascular mass detach from its site of origin, ठीक है, आ, वहाँ पे है ना साइट ऑफ ओरिजिन मतलब थ्रोम्बस का ही कोई पार्ट होगा, ठीक है, और इंट्रावास्कुलर वेसल्स के अंदर एक ट्रांस, अ, मास, मास डिटैच होता है, मतलब वही यहाँ से थ्रोम्बस था, थ्रोम्बस का एक मास डिटैच हो गया, इंट्रावास्कुलर मतलब वेसल के अंदर, ठीक है, डिटैच हो गया और वो ट्रांसपोर्ट हो रहा है सर्कुलेशन में, उसको हम बोलेंगे एम्बुलस, ठीक है। पार्शियली या कम्प्लीटली ऑब्स्ट्रक्ट कर देता है कोई, है ना, आर्टरी को जो कि सर्कुलेशन में जा-, चल रहा होता है, ब्लड सर्कुलेशन में जा रहा होता है कोई भी मास, ठीक है, और इंट्रा, इंट्रावास्कुलरली, इंट्रावास्कुलरली मतलब वेसल के अंदर, आर्टरी के अंदर, ठीक है, और डिटैच हो जाता है from its site of the origin. Site of the origin मतलब इसका कोई साइट ऑफ द ओरिजिन नहीं होता, थ्रोम्बस का होगा साइट ऑफ ओरिजिन, वो खुद से बनेगा, लेकिन एम्बोलस डिटैच्ड पार्ट होगा, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन का मतलब यही था। 90% फॉर्म्स आर थ्रोम्बो एम्बोलाई, जो हमने एग्जाम्पल दिया है वो थ्रोम्बस का एग्जाम्पल दिया है, तो वो 90% केसेस जो होते हैं वो थ्रोम्बो एम्बोलाई के ही होते हैं, ठीक है। टाइप ऑफ embolism, देखिए ये एक शॉर्ट है, इसका पूरा चार्ट फॉर्म में हमने इसके टाइप समझाए हैं, ठीक है। तो इसके 4 टाइप्स होते हैं, depend on the matter of emboli, वो कैसा मैटर है, मतलब हमने 3 मैटर पढ़े हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस, तो उसके मैटर पे डिपेंड करता है कि एम्बोलस कैसा है, सॉलिड है, लिक्विड है या फिर गैस है। इन्फेक्शन भी होता है, ब्लैंड और सेप्टिक। सोर्स ऑफ एम्बोलाई मतलब कहाँ से उसका ओरिजिन है, cardiac, arterial, venous, lymphatic. Flow of the blood paradoxical होता है, रेट्रोग्रेड होता है। Type of emboli, type of emboli में क्या है, depending upon matter in the emboli, ठीक है, मैटर मतलब सॉलिड, लिक्विड और गैस। एग्जाम्पल देख लेते हैं, थ्रोम्बो एम्बोलाई, थ्रोम्बस भी सॉलिड होता है, ठीक है। एथ्रोमेटस एम्बोलाई, जब हमें पता है कि हम जब एथ्रोस्क्लेरोसिस पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी वो एक सॉलिड मास इकट्ठा हो जाता है, अब वहीं से वो, आ, वहीं से अगर कुछ पार्ट उसका टूट गया तो हम उसको बोलेंगे atheromatous emboli. Tumour cell clump, अगर कहीं ट्यूमर हो रहा है, ठीक है, अब ब्रेन ट्यूमर है या कहीं पे भी ट्यूमर है, ठीक है, तो उसने ऐसे करके ये ब-, ये एक बड़ा सा ट्यूमर है, इसका ही अगर छोटा सा पार्ट टूट के सर्कुलेशन में चला गया तो वो भी, आ, वो भी एम्बोलाई होगा, जिसको हम बोलेंगे ट्यूमर एम्बोलाई, ठीक है। फॉरेन बॉडीज़, फॉरेन बॉडीज़ कुछ भी आके हमारी बॉडी में आ जाता है, उसका पार्ट टूट के सर्कुलेशन में चला जाता है, उसको हम बोलेंगे, आ, सॉलिड, मतलब वो सॉलिड होना चाहिए। लिक्विड में फ्लै-, फैट ग्लोब्यूल्स होंगे, एमनियोटिक फ्लूइड होगा या फिर बोन मैरो। तो अगर ये भी हमारी सर्कुलेशन में, आ, फ्लो करते हैं, ठीक है, जाते हैं, तो उसको भी हम बोलेंगे एम्बोलस गैस में एयर हो सकती है या कोई भी तरीके की गैस हो सकती है। इन्फेक्शन और depending upon the infection, infection दो टाइप के होंगे, या तो ब्लैंड या तो ब्लैंड होगा या तो मतलब इस इन्फेक्शन हुआ ही नहीं होगा, ठीक है। और एक होगा सेप्टिक जो कि इन्फेक्टेड होगा, है ना। इन्फेक्शन या तो इन्फेक्शन हुआ नहीं है किसी को, ठीक है, या फिर इन्फेक्शन हुआ है। तो जिन जिसको इन्फेक्शन हुआ नहीं होगा उसको हम स्टेराइल बोलेंगे या फिर हम उसको ब्लैंड बोलेंगे, ठीक है। सेप्टिक होगा तो सेप्टिक में हम उसको मतलब सेप्टिक मतलब इन्फेक्टेड। अब थर्ड पार्ट है सोर्स ऑफ एम्बोलाई, उसका सोर्स क्या है। देखिए कार्डियक है, आर्टीरियल है, वेनस है, लिम्फेटिक्स है। कार्डियक में क्या है, left side of the heart. देखिए हम ना अगर कार्डियक में भी अगर हार्ट में कोई चीज़ हो रही है ना तो वो लेफ्ट साइड में ही होगी, ठीक है। तो आ, मतलब कोई चीज़ मतलब अगर थ्रोम्बस हो रहा है, embolism हो रहा है तो वो लेफ्ट साइड में ही होगी। तो हमें इसका याद रखना है कि हार्ट में अगर हो रहा है तो वो लेफ्ट साइड में होगा, ठीक है। अगर एट्रियम में एम्बोलाई हो जाता है, बन जाता है, ठीक है। Infarct of left ventricle, infarct मतलब कोई भी सॉलिड मास का फॉर्मेशन, ठीक है। आर्टीरियल, उसका दूसरा सोर्स है arterial, systemic arteries of spleen, brain, kidney, intestine. मतलब अब ये तो सिस्टमिक मतलब ये ऑर्गन्स हैं सारे, अब इन्हीं में है ना कहीं वो हो जाए, मतलब एम्बोलस का फॉर्मेशन हो जाए, ठीक है, एम्बोलस टूट के डिटैच एम्बोलस आ जाए तो आर्टीरियल भी हो सकता है, मतलब वो आर्टरीज में फ्लो कर, जो हमने पीछे एग्जाम्पल बताया था वो आर्टीरियल था, वो थ्रोम्बस वाला एग्जाम्पल था क्योंकि नाइन्टी परसेंट केसेस होते हैं और वो आर्टरीज में जा रहे हैं, ठीक है। वेनस हो सकता है, लिम्फेटिक्स हो सकता है, ठीक है। फ्लो ऑफ द ब्लड, दो टाइप के, दो टाइप के यहाँ पे हमने फ्लो पढ़ेंगे, ठीक है, पैराडॉक्सिकल और रिट्रोग्रेड। पैराडॉक्सिकल वो होता है जो कि एक नॉर्मल फ्लो करता रहता है, venous to arterial circulation, arteries to venous circulation. हमें हमें पता है कि ये आर्टरीज जा रही हैं, आगे जाके ना एक है ना वो कैपिलरीज बनेंगी और फिर वहाँ जाके फिर आगे जाके वेनस का सर्कुलेशन शुरू हो जाएगा, ठीक है, तो ये हमें पता है। आ, तो एक तो ये पैराडॉक्सिकल जो कि एक नॉर्मल फ्लो हो रहा है, vein to arteries, arteries to vein, ठीक है। रेट्रोग्रेड में क्या है, embolus travel against the flow of the blood. एक तो है ना ये है हमारा फ्लो, ब्लड का फ्लो, ठीक है। अब क्या है, ये नॉर्मल आर्टरीज जा रही हैं, ये इसका पैसेज है, ठीक है। अब क्या है, ये ब्लड फ्लो कर रहा है, अब आगे इसको रास्ता नहीं मिला तो ये लौट जाएगा, मतलब ये अगर आ, मतलब क्या है कि एम्बोलस ना, एम्बोलस ब्लड के वो उससे नहीं जा रहा है, उसका रास्ता अपना उसने बदल लिया है। अगर आगे कोई ऑब्स्ट्रक्शन मिल गया, कुछ भी मिल गया, तो वो अपना रास्ता उल्टा कर लेगा, मतलब फिर से अपने पहले वाले रास्ते पे चल जाएगा, जहाँ ब्लड ब्लड के उसमें नहीं चलेगा, जहाँ ब्लड फ्लो हो रहा है वहाँ से नहीं चलेगा। Embolus travel travel against the flow of the blood, जैसे कि हमने स्प्रेड ऑफ ट्यूमर में भी रिट्रोग्रेड वाला पढ़ा था, ठीक है। एम्बोलस एग्जाम्पल है इसका metastatic deposit in spine from carcinoma prostate. तो ये इसके एग्जाम्पल के साथ इसके टाइप्स हैं, ठीक है, तो ये आपको याद करने हैं।
अब हम एम्बुलेंस के पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है। Thrombo embolism पढ़ेंगे, उसके बाद pulmonary embolism पढ़ेंगे। तो हम इसके कुछ पार्ट्स पढ़ेंगे कि ये कहाँ कहाँ पे घूमता है, ठीक है। तो अब थ्रोम्बस से डिटैच हुआ पार्ट हम बोलेंगे उसको Thrombo embolism, है ना। डिटैच थ्रोम्बस और part of thrombus known as the thromboembolism. क्या है कि यहाँ पे है ना थ्रोम्बस है, है ना, तो क्या है कि है ना, या तो ये पूरा का पूरा डिटैच होके, ये इसकी साइट ऑफ ओरिजिन है, कहीं पे ये बना होगा, ठीक है, अगर ये पूरा डिटैच हो जाता है या फिर इसका कोई छोटा सा पार्ट डिटैच हो जाता है तो उसको हम Thrombo embolism बोलेंगे, ठीक है। Most common type of embolism, सबसे कॉमन टाइप है ये, 90% टाइप इसी के मिलेंगे हमको। May arises from the arterial thromboembolism या फिर वेनस Thrombo embolism. आर्टरीज से निकल रहा है, अगर आर्टरीज में थ्रोम्बस बना है तो हम उसको आर्टरी आर्टीरियल बोल देंगे, वेनस में embolism हुआ है या फिर थ्रोम्बस बना है तो हम उसको वेनस Thrombo embolism बोल देंगे, ठीक है। Arterial Thrombo embolism है ना, इसका क्या है, मतलब Arterial Thrombo embolism जो कि आर्टरीज में हो रहा है, है ना। क्या है, दो टाइप होते हैं इसके, causes with in the heart और कॉजेज विद इन आर्टरी। या तो हार्ट में बन रहा होगा या फिर आर्टरीज में हो रहा होगा, ठीक है। थ्रोम्बाई अगर लेफ्ट साइड में, ये 80 टू 85% तक हमें इसके केसेस देखने को मिलते हैं। थ्रोम्बाई अगर लेफ्ट साइड में है हार्ट के, क्योंकि हमने पढ़ा था पहले कि है ना, अगर हार्ट में है, सीवीएस में है, तो वो लेफ्ट साइड में ही होगा, ठीक है। थ्रोम्बाई या तो लेफ्ट साइड में है तो एम्बोलस बनेगा आर्टरीज में, embolus is formed in the arteries. अगर थ्रोम्बाई लेफ्ट साइड में, देखिए इसका सर्कुलेशन है, सर्कुलेशन है जो कि हम हो सकता है कि अलग से पढ़ाएं, लेकिन आ, जैसे ही वही होता है कि है ना, इसका डबल सर्कुलेशन हमको देखने को मिलता है, तो अगर लेफ्ट साइड में होगा तो वो आर्टरीज में बन रहा होगा एम्बोलस, ठीक है, क्योंकि वो सर्कुलेट होकर आर्टरीज में चला जाएगा। अब क्या है कि है ना, दो, आ, इसके कई टाइप हैं, ठीक है। म्यूरल थ्रोम्बाई हो गया है ना, वेजिटेटिव म्यूरल एंडोकार्डाइटिस हो गया, वेल्वुलर एंडोकार्डाइटिस हो गया, प्रोस्थेटिक हार्ट वॉल्व्स हो गए। देखिए ये हैं इसके आर्टीरियल के Arterial Thrombo embolism के एग्जाम्पल, ये हमको याद कर लेने हैं, और वेनस Thrombo embolism के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। हम इनको बस ये है कि थोड़ा आ, मतलब ये तो इसमें ऐसे ही दे दिए हैं, बस हम इसको थोड़ा डिटेल में यहाँ पे मतलब एक एक दो दो लाइन सबके बारे में जानेंगे, जो कि हम अपने नोट्स में पढ़ेंगे, ठीक है। तो causes within the heart, heart के अंदर जो हो रहे हैं, ठीक है। तो म्यूरल थ्रोम्बाई, अभी जो हमने एग्जांपल में देखा, म्यूरल थ्रोम्बाई में क्या होता है कि थ्रोम्बस जो है वो लेफ्ट आर्टेरियम में होगा या फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में होगा, और उससे वो डिटैच पार्ट जो है, मतलब यहाँ से थ्रोम्बस का डिटैच पार्ट embolism जो होगा वो एओर्टा में जाएगा, और एओर्टा जो है वो डिवाइड करता है आर्टरीज़ में, आर्टरीज़ में डिवाइड करेगा, और फिर क्या आ, मतलब एओर्टा आर्टरीज़ में डिवाइड करेगा तो जो embolism है, थ्रोम्बस का जो टूटा हुआ पार्ट है वो एओर्टा में जाएगा, एओर्टा है आर्टरीज में डिवाइड करता है, और फिर वो आर्टरीज में जाके कहीं फंस जाएगा, तो मतलब सर्कुलेशन में तो आ ही गया, तो हम उसको बोलेंगे Arterial Thrombo embolism, ठीक है। तो हम उसको बोलेंगे म्यूरल थ्रोम्बाई, म्यूरल थ्रोम्बाई से embolism डिटैच पार्ट सर्कुलेशन में जा रहा है, ठीक है।
वेजिटेटिव म्यूरल एंडोकार्डाइटिस, जो एम्बोलस है वो हार्ट की इनर लाइनिंग में प्रेजेंट है। हार्ट की इनर लाइनिंग मतलब एंडोकार्डियम, तीन लेयर होती हैं, हमने रूमेटिक हार्ट डिसीज़ में उसको डिटेल में पढ़ाया है, ठीक है। तो आ, तो वो इनर लाइनिंग में मतलब वहाँ पे प्रेजेंट होता है एम्बोलस जो होता है। वल्व्यूलर एंडोकार्डाइटिस, वॉल्व्स जो हैं इसमें डैमेज हो जाती हैं एम्बोलस की वजह से, ठीक है। प्रोस्थेटिक हार्ट वॉल्व, इसमें क्या होता है कि damage valves are replaced by surgical valves known as prosthetic heart valves, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे वॉल्वुलर एंडोकार्डाइटिस की वजह से यहाँ पे वॉल्व्स का डैमेज हुआ, तो अब उस वॉल्व को डैमेज, उस डै, जो डैमेज है उसको रिप्लेस करने के लिए हम सर्जिकल वॉल्व्स लगाते हैं, ठीक है। तो उसको हम बोलेंगे प्रोस्थेटिक हार्ट वॉल्व्स। अब क्या है effect of emboli. Effect of emboli में मतलब डिपेंड्स ऑन their size, उसका साइज़ भी साइज़ भी वो करता है, मैटर करता है, साइट ऑफ लॉजमेंट भी मैटर करता है, एडिक्वेसी ऑफ कोलेट्रल सर्कुलेशन भी मैटर करती है। इसमें क्या है कि उसका साइज़ छोटा है कि बड़ा है, ठीक है, उससे मैटर करता है। Size of site of lodgement, उसकी उसकी साइट क्या है, वो कहाँ पे लॉज हो रहा है, कहाँ पे वो अटैच हो रहा है, ठीक है। लॉज मतलब ठस रहा है, अपनी जगह बना रहा है, ठीक है, रहने को। एडिक्वेसी ऑफ कोलेट्रल सर्कुलेशन में क्या है, जब है ना, जब कहीं पे है ना एम्बुलेंस की वजह से तो एम्बुलेंस कहीं पे जाके वो हो गया, लॉज हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे ब्लड सप्लाई रुक जाएगी, तो है ना वो अपना वो अपना कोलेट्रली मतलब कोलेट्रल का मतलब होता है दूसरा रास्ता बनाना, ठीक है, तो है ना तो हम उस तो वो अपने लिए दूसरा रास्ता देख लेगा और है ना दूसरे मतलब और फिर मतलब वो दूसरी जगह से ब्लड सप्लाई करेगा। तो वही है कि है ना वो कहाँ पे रास्ता बना रहा है और वो उसको सप्लाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है, तो उससे मतलब फ़र्क पड़ता है, इफ़ेक्ट उसके वही है। क्या है कि है ना अगर हम एडिक्वेसी ऑफ कोलेट्रल सर्कुलेशन देखें तो क्या है कि ये आ, ये आर्टरी है, ठीक है, यहाँ पे अगर उसने यहाँ पे अगर एम्बुलेंस आ गया, ठीक है, तो आगे की सप्लाई नहीं होगी। लेकिन क्या है कि है ना अब वो यहाँ से कोई दूसरा रास्ता देख लेगा और कहीं और आर्टरीज में चला जाएगा, तो वो दूसरी दूसरे पार्ट को तो सप्लाई कर देगा, लेकिन यहाँ के पार्ट को नहीं सप्लाई करेगा, जिससे कि वो डैमेज हो जाती है और वहाँ पे है ना ऑर्गन को सप्लाई नहीं पहुँच पाती, ठीक है। तो हमें ये जो तीन आ, तीन जो इफ़ेक्ट हैं वो साइज़ है, साइट है और कोलेट्रल सर्कुलेशन है। अगर आर्टीरियल सर्कुलेशन होता है तो वो क्या क्या कॉज करेगा? इन्फार्क्शन कॉज करेगा ऑर्गन का, गैंग्रीन कॉज कर सकता है, आर्थराइटिस और माइकोटिक एन्यूरिज्म कॉज कर सकता है, ठीक है, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन कॉज कर सकता है, उससे सडन डेथ भी हो सकती है। इन्फार्क्शन में क्या होगा, ठीक है, ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी, इस्चीमिया हो जाएगा, इस्चीमिया की वजह से हाइपोक्सिया हो जाएगा, नेक्रोसिस हो जाएगी, उसके बाद इन्फार्क्शन हो जाएगा, ठीक है। तो वही है कि है ना हमने इन्फार्क्शन भी पढ़ा है कई बार, एथेरोस्क्लेरोसिस भी पढ़ी है, तो इन सब प्लेक फॉर्मेशन हो जाता है, तो ये सब ना, ये सब अल्टीमेटली ब्लॉकेज ही करती हैं आर्टरीज़ का, ब्लड सप्लाई रोक देती हैं, ठीक है। तो इन्फार्क्शन में क्या होगा, ब्लड सप्लाई रुक जाएगी, नेक्रोसिस हो जाएगी। गैंग्रीन में क्या होगा, गैंग्रीन में है ना लोअर लिम्ब में सबसे ज़्यादा होता है, हमने गैंग्रीन पढ़ी है, ड्राई और वेट गैंग्रीन, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होगा कि है ना, आगे जाके जो आर्टरी है वो ब्लॉक हो जाएगी और उसके बाद ना सप्लाई नहीं होती, तो उसकी वजह से वो वहाँ पे नेक्रोसिस हो जाती है, वो ब्लैक ब्लैक पार्ट हो जाता है, ठीक है। आर्टराइटिस, आर्टरीज़ का इन्फ्लेमेशन हो जाएगा, माइकोटिक एन्यूरिज्म हो जाएगा, डायलिटेशन हो जाता है आर्टरीज़ का, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हो जाएगा क्योंकि वहाँ पे ब्लड सप्लाई रुक जाएगी, और सडन डेथ भी हो सकती है क्योंकि ब्लड सप्लाई नहीं जा रही होगी हमारे हार्ट में। सेकेंड टाइप जो था causes within the arteries. Causes within the arteries में क्या है, emboli developing developing in relation to the atherosclerotic plaque, aortic aneurysm, pulmonary veins, paradoxical arterial emboli. ये सब जो हमने एग्जाम्पल पढ़े थे बुक में, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले बुक का जो वो दिखाया था, तो ये उसमें है। ये अल्टीमेटली सारे के सारे उसके ब्लड सप्लाई को ब्लॉक करते हैं और आ, और इन्फार्क्शन कॉज करेंगे, जिसकी वजह से ऑर्गन डैमेज होगा और सडन डेथ होगी, ठीक है। अब क्या है, हम वेनस Thrombo-Embolism पढ़ते हैं। दो टाइप के embolism थे, जो Thrombo-Embolism है आर्टीरियल और वेनस, ठीक है। तो अब इसमें क्या है कि वही है आर्टरीज की तरह ये veins में हो जाएगा। मोस्ट कॉमन कौन सा होता है, deep vein thrombosis of lower leg, ठीक है, ये मोस्ट कॉमन होता है। Thrombi in pelvic vein, pelvic vein में अगर थ्रोम्बाई होता है तो उससे डिटैच होके एम्बोलस जो है वो सर्कुलेशन में चला जाएगा, ठीक है। Thrombi in vein of upper limb, upper limb की वेन में अगर थ्रोम्बाई होगा तो वो डिटैच, उसका छोटा सा पार्ट या फिर वो पूरा का पूरा डिटैच होकर ब्लॉकेज कर देगा। Thrombi in cavernous sinus of brain, thrombi in right side of the heart, ठीक है। तो ये था Thrombo-Embolism, जो कि है ना एक मोस्ट कॉमन केस होता है एम्बोलस का, जो कि थ्रोम्बस से डिटैच हुआ पार्ट होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट था। इसके आगे हम पढ़ेंगे pulmonary air embolism. Wait for the part two, हम इसमें आगे का आगे के दो तीन पार्ट हो जाएंगे, ठीक है, एम्बोलस के दो तीन पार्ट हो जाएंगे, तो हम उसमें पूरा embolism समझा देंगे। बाकी हमने thrombosis और शॉक इन सब की वीडियोस अपलोड कर चुकी है, कर चुके हैं। हम ना पूरा हेमेट पैथोलॉजी भी अपलोड करेंगे। बाकी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है सब हम अपलोड करते जाएंगे, ठीक है। टाइम लगेगा बट यस हम कर देंगे, ठीक है। Thank you for watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for supporting us. Thank you.